हाय, नमस्कार, सत श्री अकाल और आदाब।
दोस्तों लेकर आया हूँ Stock Market का इंफॉर्मेशन बिल्कुल हिंदी में। इसके पहले मैंने इंग्लिश में अपलोड किया, लेकिन काफ़ी सारे लोगों ने डिमांड की कि हिंदी में एक वीडियो बनाइए, तो मैं आपको ना थोड़ा बेसिक जो है वो बताने वाला हूँ। और अगर लोगों ने ज़्यादा इंटरेस्ट दिया तो डेफिनेटली मैं और भी ज़्यादा वीडियोस जो है यहाँ पर लेकर आऊँगा। तो सबसे पहले कि Stock Market में अगर हमें ट्रेड करना है तो कैसे ट्रेड करते हैं यही नहीं पता लोगों को। शेयर्स बाय सेल करते कैसे हैं, कितने प्रकार के शेयर्स होते हैं ये नहीं पता है लोगों को। तो देखिए ट्रेडिंग करने के लिए मैं आपको बता दूं, मतलब शेयर्स को बाय सेल करने के लिए अगर आप कंपनी के स्टॉक्स बाय कर रहे हैं तो उनको हम शेयर्स कहते हैं। अगर आप गोल्ड में ट्रेड कर रहे हो, चांदी में ट्रेड कर रहे हो, सिल्वर जिसे हम कहते हैं, ठीक है, आप दाल पल्सेस में ट्रेड कर रहे हो, आप ऑयल में ट्रेड कर रहे हो, तो उसे हम कहते हैं कमोडिटी ट्रेडिंग, ठीक है। अगर आप करेंसी में ट्रेड कर रहे हो, मतलब रुपीस में ट्रेड कर रहे हो, यूएसडी में, इनआर में ट्रेड कर रहे हो, तो इसको कहते हैं करेंसी ट्रेडिंग कहते हैं। अगर आप कॉइन्स में ट्रेड कर रहे हैं, आपने सुना होगा बिटकॉइन है, ठीक है ना, तो ऐसे अगर आप ट्रेड करते हैं तो इसको हम कहते हैं क्रिप्टो ट्रेडिंग। फिलहाल के लिए इंडिया में लीगल नहीं है क्रिप्टो, लेकिन काफ़ी सारे लोग, आपको पता है आजकल प्लेटफॉर्म आए हुए हैं, वो क्या करते हैं आपके पैसे को कन्वर्ट कर देते हैं और ट्रेडिंग करवाते हैं, तो लीगल ही बन जाता है वो। लेकिन फिर भी हमारी गवर्नमेंट हमें वो नहीं करती है। लेकिन क्या होता है, कंपनीज होती हैं जिन्होंने टाई अप किया होता है हमारे इंडिया के अंदर और बहुत लंबा चौड़ा वो है, तो ये छोटा सा एक वो है कि ये ट्रेडिंग होती है। अब इसके अलावा भी कुछ चीज़ें हैं जो काफ़ी सारे लोगों को नहीं पता कि ये ठीक है, ये ट्रेड तो है, लेकिन ये ट्रेड कहाँ करना है, कैसे करना है, क्या हम कोई भी शेयर उठा सकते हैं बाय करने के लिए, क्या हम कोई भी शेयर सेल कर सकते हैं बाय करने के लिए, सेल कर सकते हैं मतलब प्रॉफिट कमाने के लिए। तो देखो ये चीज़ें करने के लिए टेक्निकल होता है, फंडामेंटल होता है, ठीक है, तो ये इनके बेसिस पे चीज़ें चलती हैं। अगर आपको Indian market, stock market, NSE, BSE के कंपनीज को खरीदना है, उनके शेयर्स को, तो आपको टेक्निकल नॉलेज होना ज़रूरी है, आपको फंडामेंटल की नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है, फिर आप ये चीज़ें कर सकते हैं। अगर आप सोचते हैं कि मैं बस सीधा ट्रेड करना चाहूँ तो वैसा नहीं हो पाएगा, पहले चीज़ ये भी समझ लीजिए। दूसरी चीज़, ट्रेड करने के लिए क्या चाहिए? ट्रेड करने के लिए एक डीमैट अकाउंट, ट्रेडिंग अकाउंट जिसे हम कहते हैं, वो चाहिए होता है। तो अभी के लिए फिलहाल कोई भी अकाउंट मत खोलिएगा, मैं पहले क्लियर आपको बता रहा हूँ। अगर आप सोचते हैं आप 2 दिन, 3 दिन, 4 दिन, 1 महीना, 5 दिन, 2 महीने, 6 महीने काम करके आप प्रॉफिट कमा सकते हैं, तो ये आपकी गलतफहमी है। मैंने 5 साल मार्केट में पैसा गंवाया है, ये बात भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगर आप ऐसा सोचते हो ना कि मैं 6 महीने 1 साल देख के कर सकता हूँ, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। बहुत सारी चीज़ें हैं, क्योंकि यहाँ पे ना टेक्निकल फंडामेंटल से भी ज़्यादा आपका दिमाग जो है ना वो किस तरह से वर्क करता है, आप इमोशनली किस तरह से चीज़ों के साथ अटैच हैं, ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो ये थोड़ा सा समझिएगा, ये मैं आज बेसिक की बात कर रहा हूँ। उसके बाद काफ़ी सारे लोगों को ये भी नहीं पता कि मार्केट में सेलिंग भी की जाती है। लोग सोचते हैं ना मार्केट गिर गया आज, तो गिराया किसने? सेलर ने, जिसे हम बेयर कहते हैं। मार्केट चढ़ गया, चढ़ाया किसने? बुल ने, जिसे हम बुली लोग कहते हैं, बुलिशनेस कहते हैं, ठीक है। तो ये ट्रेंड होते हैं।
अब सेलिंग जो है आप वो भी करके पैसा बना सकते हो। सेल में काफ़ी सारे लोगों को डाउट रहता है, यार जब मेरे पास स्टॉक नहीं है तो मैं सेल कैसे करूंगा, तो वो भी हम इन फ्यूचर जो है आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। बाय कैसे करना है तो वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो डीमैट अकाउंट आपको ओपन करना होगा, वेट कीजिएगा, मैं अगर मुझ पर ट्रस्ट है तो थोड़ा वेट कीजिएगा, सब कुछ बताऊंगा। मैं चाहूँ तो 2 मिनट में आपको ब्रोकर बता सकता हूँ, पूरा वीडियो बना सकता हूँ कि कैसे अकाउंट ओपनिंग करते हैं। लेकिन मैटर ये है, क्या आप वाकई में एक सीरियस लर्नर हैं? क्या आप वाकई में सीखना चाहते हैं? अगर आप वाकई में सीखना चाहते हैं मार्केट से पैसा बनाना, आप चाहते हैं कि यार मुझे कोई ए टू जेड बेसिक बता दे यार, ए टू जेड मैं सीखना चाहता हूं, मैं मेहनत करूंगा, कुछ भी हो जाए, आप जो बोलोगे मैं करूंगा, तो इस वीडियो पे अगर मुझे 1000 लाइक आते हैं तो डेफिनेटली मैं आपको ए टू जेड पूरी अपनी स्टडी जो है आपके साथ शेयर करूंगा, अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगा, ए टू जेड आपको सारी चीजें सिखाऊंगा। बस 1000 लाइक इस वीडियो पे चाहिए। आपने देखा है मैंने डेली प्रॉफिट कमा के आप लोगों को दिखाया है, तो वो कैसे होता है, कैसे मेरे अंदर ये चीज आई, वो सारी चीजें आपको सिखाऊंगा। बस अपना भाई समझ के डीमैट अकाउंट कोई मत खोलिएगा। अगर आप सोचते हैं आप 1-2 महीने में सीख जाएंगे तो ऐसा नहीं होगा। और जो मैं आपको सिखाऊंगा वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होने वाला है। ऐसा मत सोचिएगा कि ये मैं पैसों के लिए कर रहा हूं। मैं चाहता हूं कि आप एक अर्निंग करें, घर बैठ के पैसा बनाएं। मिलता हूं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में।